हेलो फ्रेंड स्वेल्कम बैक टो मैं चैनल तो कैसे हो आप आयोब आप सबी बहुत ही आच्छी हो गे आज मैं देख आई हो खास बहुत ही अच्छी रामेडी wine जू की ना किसे आपके बालों को लंबा करेंगी बल्कि जड़ से आपको बताऊंगी आपने वही यूज करना है और जैसे बताऊंगी वैसे यूज करना है पूरी वीडियो देखीगा ताकि कोई भी स्टैप मिस ना हो और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी कि पसंद आएगी तो जरू जरू शेयर किजिएगा ताकि और सब की से हलप अमला पाउडर देखिए आप आमले को अभी सीजन भी है तो आप अमला फ्रेश आवला लीजिए उसको आप ग्रेट करके उसको पाउडर वडा सकते हो सुखा करके ग्राइंड कर लीजिएगा अपका होम मेट पाउडर डैड़ी हो जाएगा नहीं तो आप ऑल लाइन एज पाउडर इसके बाद आप एपनिस हमें डाला है मेटी डाने इक बालो में काफी तरह से वर्क करता है अगर नहीं हो। हंड़ अग्रों भीं हो और बैक कांफी ज़गी बरा में मेटी ऑढ़त है तो उन सब इसको यो काफी अची दा से वर्क करेंगा आपनी यह डाल दाल द तो आप इसको जरूर जरूर दालेंट्स में इसके बाद में ज़ुनगा है यहां मोरेंगा पाउडर आपने वन टीस्पून डालना है यह आप आलाइन ले सकते हो या फिर आप किसी ग्रॉसरी स्टोर से जसके मैंने पहले ही बताया आप वहां से भी ले सकते हैं इसको डाल दीजिएगा अब आपने शीककाई पाउडर डालना है कि जो भी पाउडर में आपको बता रही हो ना यह सबी नैशनल में से वर्क करते हैं बचे और बुजर्ग भी पहले ही मिने आपको बताया वह भी लगा सकते हैं और हंजी अगर आपके पास और कोई पाउडर अवेलबल है तो आप वह भी डाल सकते हो अगर नहीं है बाई चांस तो आप स्किप भ आपके बालों को जड़ से काला करेगा मजबूत करेगा अगर काफी वाइट हो गए हैं अगर कोई भी डामेडी वर्क मी कर रही है ना जस्ट आप ऑल में भी इस काले कथे को डाल सकते हो कोई भी डामेडी मना रहे हो चाहे तो आप अपनी मेहंधी का पेश्ट बना लगा हो या कुछ भी लगा रहे हो आप अस यह डाल देना है और इसे बेस्ट रिजल रहता है और अब आपने इसमें डालना है अलोड़ा पाउडर देखिए मैं नहीं आपे अलोड़ा पाउड़ा डाल सकते हो यह पावर्क में मिल जाता है आप वह चाहो इन सब को डालने के बा बाल में जितने अपनी quantity चाहिए और इसमें ऑईल मिक्स कीजिए या फिर आप चाय पती का पानी या कॉफी का पानी मिक्स कीजिए और लगाई अपने बालों पर बेस्ट जाता है अगर आप जट पर जाते हो तो आप डारेक्ट इसमें शैंपू मिक्स कीजिए और फिर लगा आप वह यूज कर सकते हो इसमें इसली तो मिक्स कर लिए आप चाहिए तो सरसु का तेल यानिकी मस्टरड ओल तिल का तेल ओलिव ओल कोई भी ओल आप यूज कर सकते हो और यह देखिए हमारी रेमेडी रेडी है आप इसको चीजिए और अपने बालों पर लगा के रखिए अपने पिलो का उपर आप कोई भी पुराना कपड़ा विछा दीजिए जिसके गंदा ना हो तो इसको आपने लगाना है लीज दो घंटे तक के लिए उसके बाद आपने नॉर्मल वाश कर लेना है किसी भी हर्बल शैंपू से आपका जो भी फेर शैंपू है उसे वाश कर लीजिए और विकली आपने इसको दो से तीन बार इसको यूज करना है बेस रिचल के लिए तो आई होप दोस्तों आप सब को आज के वीडियो पसंद आई होगी कि तो कमेंट करके बताएगा नेक्स्ट वीडियो आप कौन सी देखना चाहते हो तो चलिए मिल दिम आप से दिए और अची अची विडियो के साथ तेल और तेक चया एंड था एंड एंड हैंग्स आपनेज गाइस वाची वाचिंग थेस वीडियो बाई